Hello friends, welcome to Archana creation. आज मैं आपको आ, सुई से कैसे शोल्डर्स जोड़े जाते हैं ये बताने जा रही हूँ। ये देखिए, ये सुई से मैंने शोल्डर जुड़ा हुआ है, कहीं से भी इसमें कुछ पता नहीं चल रहा है कि शोल्डर कहाँ से मैंने जोड़ रखा है, कहाँ से अटैच कराया है इसको। इसी तरीके से जिस तरीके से मैंने ये शोल्डर जोड़ा है, इसी तरीके से आप मान लीजिए स्वेटर की आपकी लंबाई कम हो गई है तो आप यहाँ से एक धागा तोड़ के इस दोनों पार्ट को अलग अलग कर लीजिए, सिलाई पे चढ़ा लीजिए और बीच में आप ऊन से बढ़ा के चार सिलाइयां अगर छोटा है तो जोड़ के बढ़ा सकते हैं। इसी तरीके से अगर लंबा पल्ला हो गया है आपका, उसको भी छोट आप छोटा कर सकते हैं। बच्चों के स्वेटर छोटे हो जाते हैं, उनको आप इस तरीके से बड़ा करके पहना पहना भी सकते हैं। तो आज का जो मेरा ट्यूटोरियल है वो इसी बेस पे है कि आपको इस तरीके से कैसे कहीं पे जॉइंट लगा के बढ़ाना घटाना कैसे है। तो बेसिकली मैं शोल्डर जोड़ना बताने जा रही हूँ आपको। तो शोल्डर भी जोड़ सकते हैं, लंबाई को भी आप बढ़ा सकते हैं, सारे काम इस तरीके से जोड़ना अगर आपको आ जाएगा तो आप बड़े आराम से कर सकते हैं। देखिए, सुई से जब आप शोल्डर जोड़ते हैं तो इसमें ये देखिए ऐसे ऐसे फिनिशिंग आती है, कहीं से पता नहीं चलता है कि आपने कहाँ पे शोल्डर्स को जोड़ा है। ये देखिए कितना क्लियर आ जाता है। तो आज जब इसको सुई से जोड़ेंगे तो सबसे पहले तो जितने फंदे हमारे शोल्डर में हैं उतने हमको रखने हैं। ये जो पट्टी के फंदे होते हैं इनको आप एक अलग सिलाई में उतार लीजिए। उसके बाद से यहाँ से अब शोल्डर जोड़ना स्टार्ट करूंगी मैं। देखिए, सबसे पहले पहला जो फंदा है इसको, ये हमारा इसमें ही ऊन पड़ा हुआ है, तो इसमें हम इस साइड से इसका जो ऐसे, ऐसे आप नॉर्मली बिनेंगे सीधा तो इसी साइड से बिनेंगे ना, तो इसको ऐसे ले लिया, ऐसे इसमें से ऊन निकाला, इसको सिलाई पे ही अभी चढ़ा रहने दिया, अभी गिराएंगे नहीं। और जो ये हमारा दूसरा दूसरी सिलाई पे जो बैक पीछे वाली सिलाई पे जो फंदा है इसको मैंने ऐसे बिना इस साइड से, जैसे मैं सीधा बिनती हूँ। ये चूंकि इस साइड से उल्टा फंदा है, चूंकि इधर से उल्टा फंदा है, इसलिए इसको जब बिना जाएगा तो सीधा बिना जाएगा, ऐसे ऐसे आपने निकाला, इस वाले फंदे को गिराया जो पहला फंदा जिसमें निकाला था। अब इसमें सुई आपको सामने से ऐसे डालनी है और जो दूसरा फंदा है, पहली आगे वाली सिलाई का फंदा है, इसको हमें उल्टा बिनना है ऐसे, यानी कि जो सामने से सुई डालेंगे, ये देखिए थोड़ा सा जूम करके दिखाऊं मैं आपको, शायद दिखे, क्लियर दिखे। यहां से सुई सामने से पड़ेगी ऐसे और ये उल्टा निकलेगा ऐसे।
और ऊन को हल्का सा टाइट करेंगे। अब जो दूसरी सिलाई का फंदा जो हमने गिराया नहीं है, इसमें देखिए आपको ऐसे इसी फंदे में ऐसे डालनी है सुई, सामने से डालनी है, लेकिन जब निकाला जाएगा तो ऐसे पीछे से निकालेंगे, जैसे सीधा बिनते हुए निकालते हैं। इस वाले फंदे को गिराया, ये सामने से सुई डाली और ये उल्टा निकाला। इस पीछे वाले फंदे को थोड़ा सा टाइट करा ऐसे। इस वाले फंदे में से सुई डाली, डालें, डालने में दोनों का सेम तरीका है कि ऊपर से पड़ेगी, लेकिन जो हमारी पीछे की सिलाई है जिसमें हम जिधर से हमारा उल्टा दिख रहा है, इसमें हमारा सुई ऐसे पड़ेगी। इस फंदे को इसलिए गिराना मैं नहीं कह रही हूँ कि गिराइए आपसे, जिससे जब आप इसमें सुई डाल लें तो आपको दूर से फंदा पता चलता रहे कौन सा फंदा है। ये देखिए, इसमें गिराने के पहले आप सुई ऐसे डाल लीजिए जिससे आपको ये नहीं दिक्कत होगी किस फंदे में आपको सुई डालनी है। और इसमें उल्टे से निकाला, जैसे उल्टा बिनती हूँ मैं, ऐसे उल्टे से सुई डाल के निकाला। इस फंदे को अगर आप गिरा देंगे तो आपको ये पता चलेगा, देखिए पीछे वाला फंदा हमारा कौन सा फंदा खिंच रहा है, हमको उसी फंदे में से सुई को डाल के निकालना है। इसमें से ऐसे डाला, डालने का सिस्टम वही है, सामने से डाला, लेकिन जो उल्टी साइड का पोर्शन है उसमें हम सीधी तरीके से सुई को निकालेंगे। इसमें सामने से डाला और ये सीधा साइड है हमारी तरफ, तो इसमें उल्टी साइड से सुई निकालेंगे। इतना सा आपको ध्यान रखना है कि सुई कैसे निकालनी है। ये देखिए, जिस फंदे से हमारा ऊन निकल, निकला हुआ है, इसमें सामने से सुई डाली, ऐसे ऊपर इसी फंदे में ऐसे डाली, सामने से ऊपर से जैसे आप डालिए ऐसे ऊपर से डाल दीजिए और इस फंदे में सीधा निकालिए। इस फंदे में सामने से डाला और उल्टा निकाला। इस फंदे को गिराया तो सामने से डाला और सीधा बिना। इसमें सामने से सुई डाली और उल्टा बिना। सामने से डाली और सीधा बिना।
बस सामने जो हमारा इधर से सीधा दिख रहा है, इसलिए इसमें हमको उल्टा निकालना है। ये हमारा उल्टा दिख रहा है, इसमें सीधा निकालना है। इतना सा सिस्टम समझना है। सुई डालने का सिस्टम दोनों में सेम है। ऊपर से आप डालिए और उल्टा दिख रहा है, उल्टी सिलाई पे फंदा पीछे से दिख रहा है, इसको हमने सीधा बिना, और ये सीधी सिलाई पे है तो इसको उल्टा बिना। बहुत आसान तरीका है। ऐसे आप जब इसको बनाएँगे एक आध बार तो बिल्कुल क्लियर बन के आ जाएगा। ये फंदा गिर गया है, इसको सही करना पड़ेगा। सीधे वाले फंदे को उल्टा निकालना है और उल्टे वाले फंदे को सीधा निकालना है। ऐसे आप कोई भी चीज को बड़े आराम से बहुत आसान तरीके से जोड़ सकते हैं। और इसमें डाल के ये ऐसे सीधा निकाल दिया। लास्ट का फंदा है, इसको इधर से ऐसे जोड़ दिया। ये देखिए बिल्कुल कहाँ से कैसे जुड़ा है कुछ बिल्कुल पता ही नहीं चलता है हमारा। ये देखिए जॉइंट बिल्कुल एकदम क्लियर आता है। ये ऐसे कुछ नहीं पता चलता है आपने कहाँ से सन, अगर आप कैसे जोड़ा है, कोई इसको ऐसे बनाइए तो कोई जान भी नहीं पाएगा। अगर आप इसी तरीके से आपके स्वेटर की लंबाई कम हो जाए तो आप बीच से एक फंदा यहाँ से तोड़ के पूरे फंदों को निकाल सकते हैं और दोनों पोर्शन को बड़ा भी बड़ा भी कर सकते हैं। आज चार सिलाइयाँ बीन के आपने जोड़ दिया, या पल्ला आपका बड़ा हो गया तो आप उसको छोड़ के बीच से उधेड़ के जोड़ के सिल भी सकते हैं। तो देखिए ऐसे क्लियर बन के आता है। इस तरीके से आप जोड़िए, कहीं भी किसी तरीके से प्लेन में आप जोड़ दीजिए तो फंदे को, शोल्डर्स को जोड़िए, लंबाई कम ज्यादा हो रही है उसको बढ़ाइए घटाइए, कोई दिक्कत नहीं होती और कहीं से किसी को कुछ पता नहीं चलता है। आई होप मेरा आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा और इसी तरीके से आप ट्राई करिए और हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलिए। बेल आइकन को प्रेस करिए जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन टाइम से मिलती रहे। Thank you.